Jay Jagannath दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Jagannath Yatra क्यों इतनी प्रसिद्ध है। इसके पीछे एक बहुत पुरानी कथा है जिसको आज आप जानकर उत्साहित तो होंगे ही और आपका भी मन करेगा एक बार जगन्नाथपुरी जाने का। जगन्नाथपुरी वैसे तो एक अवलौकिक और एक बहुत ही सुंदर जगह है। यहाँ की विशेषता मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप जान सकते हैं जगन्नाथपुरी क्यों इतना प्रसिद्ध है। लेकिन हमारे कुछ दर्शन शायद ना जानते हो, यह वीडियो उनके लिए है तो मैं बता दूं, जगन्नाथपुरी प्रभु जगन्नाथ जी के लिए प्रसिद्ध है और जगन्नाथ यानी जगत को रचने वाले, जगत को पालन करने वाले और जगत का ख्याल रखने वाले हमारे जगन्नाथ स्वामी, जो कि पूरी दुनिया में अपने प्यारे सुंदर रूप और प्यार दुलार से पूजे और भाजे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज मैं तो चलिए दोस्तों आज मैं आपको लेकर चल रहा हूं एक बहुत ही सुंदर जगह जिसका नाम बार बार जुबान पर लेकर मुझे इतना अच्छा और शांति उत्साहित होकर मेरा मन मचल उठता है कि मैं एक बार प्रभु के दर्शन, श्री जगन्नाथ जी के दर्शन कर लूं। ये कहानी उसी समय की है जब प्रभु जगन्नाथ जी की बहन सुभद्रा भाई जगन्नाथ और बलदेव से नगर भ्रमण के लिए कहा। दोनों भाइयों ने बड़ी उत्साह से अपनी छोटी बहन को नगर दर्शन करने के लिए अपने साथ ले चले। नगर का भ्रमण करते करते भाई जगन्नाथ और बलदेव के साथ बहन सुभद्रा अपने मौसी गुंडिचा देवी के घर पहुंच गए और वहां पर एक सप्ताह आराम किया। उसके बाद वापस अपने स्थान के लिए निकल गए और इसी घटना के बाद जगन्नाथपुरी में जगन्नाथ Rath Yatra का एक बहुत बड़ा आयोजन होता है, जहां पर एक छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा मनुष्य भक्ति में राम जाता है और यहाँ तक पशु पक्षी पूरा नगर प्रभु जगन्नाथ जी के पुनः आगमन के लिए द्वारा सजाता है, मिठाइयाँ बनता है, उसका मानता है मानो अपने घर में वह हर साल सजा करता है जो उसे हो पाती है। और इसीलिए पूरे विश्व में जगन्नाथ जी का इतना बोलबाला है और प्रभु जगन्नाथ जी इतने प्यारे हैं, उनके साथ उनकी छोटी बहन सुभद्रा भाई बलदेव का साथ और प्रभु जगन्नाथ तीनों इतनी सुंदर और मनमोहन लगते हैं कि मानो उन्हें देखते ही रह जाओ। ये आंखें उन्हें देखकर नहीं कहती कि उन्हें पलकों को झुकाया जाए। चारों तरफ जय Jagannath जय Jagannath की जयकारे लगते हैं। भक्तगण अपने साथ साथ बहुत सारे सपने, बहुत सारी मनोकामनाएं साथ लेकर प्रभु के सामने हाथ जोड़ खड़े हैं और एक दूसरे को देख रहे हैं कि प्रभु हमें देख रहे हैं और हम प्रभु को इस तरीके से। यह जो दृश्य है यह मानव में अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकता, ये सिर्फ और सिर्फ आप अपने आंखों से देख सकते हैं। और मैं आपसे विनती करूंगा कि एक बार अगर आप मत सच्चे मन से प्रभु जगन्नाथ जी के धाम को जाने के लिए एक बार जगन्नाथ जी के लिए अपने कह दिया तो मानो प्रभु ने आपको अपने द्वारा बुला लिया और एक बार अगर आप पुरी पहुंच गए तो मानो आप भक्ति में, में डूब जाएंगे। चारों तरफ आपको जय Jagannath के नारे, जय Jagannath जय Jagannath की जयकारे आपको सुनाई देंगे और पूरा नगर आपको भक्ति में लगेगा। ऐसा वातावरण, ऐसी सुंदरता आप शायद अपने आंखों में भर के अपने घर ले जाना चाहेंगे। अपने मित्रगण, दोस्त, अपने परिवार से वहां के बारे में आप बोलते बोलते थक जाएंगे, लेकिन आपका मन नहीं भरेगा। जगन्नाथपुरी का जो दृश्य है वह इतना मनमोहक और इतना सुंदर है, मानो प्रभु आपको देख रहे हो और आप प्रभु को देख रहे हो। मेरी आप सबसे यही विनती है कि अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों, भाईचारे और अपने चाहने वालों को भेजिए ताकि वह भी प्रभु की इस लीला से वंचित न रह जाए। आपको हमारे इस चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।